नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ शिमला मिर्ची के फ़ायदों के बारे में। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। लाल, हरे और पीले रंग में मिलने वाली शिमला मिर्ची स्वास्थ्य के लिहाज से बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। विटामिन सी से भरपूर ये मिर्ची विटामिन ए और बीटा कैरोटीन का भी एक प्रमुख सोर्स है। मुख्य रूप से सब्जी, नूडल्स और गार्निश के लिए इस्तेमाल होने वाली शिमला मिर्ची को कई लोग सलाद के रूप में भी खाना पसंद करते हैं। शिमला मिर्ची में कैलोरी न के बराबर होती है, जिससे कोलेस्ट्रॉल बढ़ नहीं पाता है। इसके अलावा शिमला मिर्ची के और भी कई ढेरों फ़ायदे होते हैं। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि शिमला मिर्ची के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। अगर आप वज़न घटाने को लेकर फ़िक्रमंद है तो शिमला मिर्च आपके लिए बहुत ही अधिक फ़ायदेमंद है। इसमें बहुत ही कम मात्रा में कैलोरी होती है जो वज़न घटाने में मदद करता है। इससे मेटाबॉलिज्म की प्रक्रिया बढ़ती है। कैलोरीज बर्न करने के साथ ही ये कोलेस्ट्रॉल का स्तर बढ़ने नहीं देता है। इसके अलावा विटामिन ए और सी से भरपूर शिमला मिर्ची एंटीऑक्सीडेंट्स का एक बहुत ही अच्छा माध्यम है। साथ ही दिल से जुड़ी बीमारियां, अस्थमा और मोतियाबिंद से बचाव में भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा बात करते हैं अगले फ़ायदे की, जो है कैंसर। ऐसा माना जाता है कि शिमला मिर्च कैंसर से बचाव में भी काफ़ी मदद करता है। ये कैंसर सेल्स को विकसित नहीं होने देता और ऐसा माना जाता है कि हर रोज़ किसी न किसी रूप में शिमला मिर्ची का सेवन करने से कैंसर होने की संभावना कम हो जाती है। इसके अलावा फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले फ़ायदे की, जो है दर्द में आराम। शिमला मिर्ची में ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो त्वचा से दर्द को स्पाइनल कॉर्ड तक जाने नहीं देता है। साथ ही इसमें मौजूद बहुत से तत्व नेचुरल पेन किलर की तरह काम करते हैं। इसके अलावा बात करते हैं अगले फ़ायदे की, जो कि है इम्यूनिटी बढ़ाने में। विटामिन सी से भरपूर होने की वजह से संक्रामक रोगों से लड़ने में भी मदद करता है। ये रोग प्रतिरक्षा को बढ़ाने में भी कारगर है। लंग इन्फेक्शन, अस्थमा में भी ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अगर किसी को अस्थमा की बीमारी है तो उसके लिए शिमला मिर्ची बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो देखा दोस्तों आपने, ये थे शिमला मिर्ची खाने के फ़ायदे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you friends, मिलते हैं अब अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।